तो आज हम वृत एवं उससे संबंधित प्रमियों के बारे में जाने हैं तो आए सबसे पहले पुन्रा वरतन के जरीए वृत के कुछ मूल बातों को जानने इस आकृति में यह वृत है इस वृत का ओग केंद्र बिंदु है और किसी भी वृत के केंद्र बिंदू से वृत पर एक रेखा कीछे तो उस रेखा को त्रज्या कहते हैं अर्थात यहाँ पर OE एक त्रज्या है OE इस वृत की त्रज्या है और किसी भी वृत के केंद्र बिंदू के द्वारा अगर किसी भी रेखा को कीछे इसकी दोनों सीरे वृत पर हो तो उसे व्याज कहते है अर्थात यहाँ पर जो अब रेखा है वह व्याज है और वह रेखा जिसके दोनों सेरे वृत पर हों पर वह केंद व्रिंदु O के जरीय ना जाए अर यहाँ पर जो सीड़ी रेखा है वह इस वृत का जिवा है तो यहाँ तीन चीजें वृत की मूल बाते हैं आईए अब वृत के प्रमियों के बारे में जाने तो पहले प्रमियों के बारे में जाने तो इसमें केंदर से जीवा पर डाले गए लंब के गुण धर्म के बारे में जानते हैं इस आकृति में O बिंदु इस वृत का केंदर बिंदु है और केंदर बिंदु द्वारा एक जीवा A B पर एक लंब रेखा कीची गई है अगर आप पैमाने के द्वारा नापे इस am की लंबाई को एवं इस mb की लंबाई को तो आप पाएंगे कि यह am की लंबाई MB की लंबाई के बराबर आ रहा है अर्थाथ AM की लंबाई MB के लंबाई के बराबर आ रहा है तो हम कह सकते हैं कि किसी भी वृत्त के केंद्र से उसकी किसी भी जीवा पर डाला गया लंब उस जीवा को समविभाजित करता है अर्थाथ अगर केंदर बिन्दु O द्वारा एक लंब रेखा किसी जिवा AN पर खीचे तो आप आएंगे कि AM MN के बराबर हूँ तो हमने एक प्रमया के बारे में जाना अब आईए व Signal के दूसरे प्रमया के बारे में जाने अब दूसरे प्रमया के बारे में जाने इसमें सरवांगसम जिवाओं तथा केंद्र से उनकी दूरी के गुड़ धर्म के बारे में जानेगे तो इस आकृति में देखें अगर आप दो जिवा कीचे जो की एक दूसरे के बराबर हो अर्थाथ AB जिवा की लंबाई CD जिवा के लंबाई के बराबर हो अगर आप केंद्र बिंदू O से इस जिवा AB की दूरी नापे और इस जिवा CD की दूरी केंद्र बिंदू O से नापे तो आप पाएंगे कि यह दूरियां एक दूसरे के बराबर आ रही है अर्थाथ या जो OM है या ON के बराबर है तो हम कह सकते हैं कि एक ही वृत की सरवांगसम जिवाएं केंद्र से समान दूरी पर होती है और थाथ कोई भी दो जिवाएं एक दूसरे के बराबर है और थाथ अगर A, B, C, D के बराबर है तो आप पाएंगे कि O से A, B की दूरी और O से C, D की दूरी बराबर होती है हो आ प्रैम्या आ या अप कि शर्वानकसम जिवाओं द्वारा विर्थ के केंतर हो द्वांक स pozway के गुडधरन को resort कि विर्थ का केंतर विंदू है और यह एक अभी सीडी जिवाएं हैं और यह जिवायं एक दूसरे के बराबर हैं अर्थाद अगर आप दो जिवाईं कीचेंगे जो एक दूसरे के बराबर है तो उनके द्वारा केंदरविंदु ओपर कौण बनाये जाए इसे अंतरत कौण कहते हैं और आप इसे चांदे के द्वारा नापेंगे तो आप पाएंगे कि यहाँ कौण एक दूसरे के बराबर है अर्थाद कौण AOB कौण COD के बराबर आ रहा है तो हम कह सकते हैं कि एक ही वृत की सरवांगसम जिवाएं केंदर पर सरवांगसम कौण अंतरत करती है अर्थाद अगर आप दो जिवाएं बनाएंगे जो की एक दूसरे के बराबर है अर्थाद अगर ABCD के बराबर है तो उनके द्वारा केंदर पर अंतरत कौण अर्थाद कौण AOB बराबर होगा कौण COD के तो अभी हमने वरित की तीन प्रमेओं को जाना यह प्रमे बहुत महत्पूर है और इन प्रमेओं द्वारा आप कई परश्नों को हल करसे हैं तो अभी हमने प्रमेओं की जानकारी ली अब आईये कुछ परश्न को करें तो पहला प्रश्ण है, इस प्रश्ण में दो वृत एक दूसरे को M और N बिंदू पर काट रही है, यहाँ O केंदर बिंदू इस छोटे वृत का केंदर बिंदू है, और यह ओड़ेश केंदर बिंदू इस बड़े वृत का केंदर बिंदू है, और प्रश्ण में दिया गया कि वृत ओ की तरिजिया 5 cm है वृत ओडश की तरिजिया 6 cm है और यह MN रेखा की लंबाई 8 cm है और हमें ग्याद करना है वो ओडश की लंबाई तो इसे किस प्रकाद रहे पाईए इसे हल करते हैं तो और यहां पर ध्यान से देखे कि MN जिवा इस O कींदरबिंदु गृत का जिवा है और यह MN रिखा इस25 केंद्र बृट वरित का भी जिवा है तो यह MN इन दोनों वृतूं का समान्य जिवा है क्योंकि यह MN एक जिवा है और एक जिवा पर केंद्र बृतूद्वारा एक लंब रिखा कीजी जा रही है तो यह MP पर एक दूसरे के बरावर होगे अरथाथ अगर MN आठ संटिमेटर है तो यह MP की दूरी हो जाएगी अगर हम ओपी एवं पी ओडेश निकाल दे और इन दोनों को जमा कर दे तो हम ओडेश निकाल सकते हैं तो इस त्रिकोन में देखें ओएंपी त्रिकोन में त्रिकोन ओएंपी में यहां पर पाइथागरस प्रामे लगा सकते हैं अरथाथ ऊ-म का वर्ग बरावर होगा MP के वर्ग जबां ओ-पी का वर्ग ओ-म की दूरी दे रखी है क्योंकि यहां पर ओ-म देखें इस छोटे वृत का त्रिज्या थ्या चोटे वृत का पाट सिंटिमेटर दिया है ते 16 जमा ओपी का वार्ट तो यहां पे ओपी का वार्ट हो जाएगा 9 तो हमें पता जिल गें ओपी ती आईए अब पी ओडैश को निकाले तो वृत एमपी ओडैश में देखें इस वृत में मॉझे देख ओडैश का वर्ग परावर होगा पी ओडैश के वर्ग जमा MP वर्ग है यहाँ पर मॉडैश बड़े वर्ध का त्रज्या है और बड़े वर्ध की त्रज्या 6 cm दी तो यहां पर 6 का वर्ग आलना 36 और पीओ डैश हमें निकालना है तो इसे पीओ डैश का वर्ग हो जाएगा 36 और तीस तो यहां पर पीओ डैश हो जाएगा वर्ग मूल 20 अब हमें ओपी पता चल गया और पीओ डैश पता चल गया तो ओडैश की लंबाई हो जाएगी ओपी प्लस पीओ डैश तीन जमा वर्ग मूल 20 तो इस प्रकार हमने इस प्रश्ट पहुंग लिए आईए आईए अब दूसरे प्रश्ट को हल करते हैं तो इस प्रश्ट में देखें इस प्रश्ट में इस केंदर बिंदू ओ वृत के तीन जिवाएं हैं और यह एक दूसरे के बराबर दी हुई है और यह तीनों जिवाएं त्रज्ट के भी बराबर दी गई थे तो हमें ग्याद करना है इस कोण वृत की त्रज्ट है और यह ओड़ी भी वृत की त्रज्ट है और प्रश्ट में दिया हुआ है कि सीड़ी त्रज्ट के बराबर है और यह भी सीड़ी के बराबर होगी और यह ओड़ी भी सीड़ी के बराबर है अब यहां ध्यान से देखें कि यह त्रिकोंड एक चल गया यहां कोण है 60 तो कोण COD पता चल गया हमें 60 अब यहां ध्यान से देखें क्योंकि यह CD और BC एक दूसरे के बराबर है और यह इस केंदर बिंदू O ब्रित्त की जिवाएं हैं तो तो इस CD द्वारा इस केंदर बिंदू O पर अंत्रित कोण और BC द्वारा O बिनदू पर अंत्रित कोण बराबर होगी तो एक 50 डिकर है तो इस कोण BOC भी 60 डिodel हैं और यह AB भी BC जिवाएं के बराबर है तो इस AB द्वारा केंदर बंदू O परंत्रित कौन भी 60 डिगरी के परावर हुआ तो हमें AOB कौन का भी ग्यात्मता चल गया जो की 60 डिगरी है और कौन AOD हमें ग्यात करना है और कौन AOD, कौन COD, जमा कौन POC, जमा कौन AOB के परावर है अर्थाथ, 60 डिगरी, जमा 60 डिगरी, जमा 60 डिगरी, अर्थाथ, 110 डिगरी तो यहाँ पर कौन AOD का माप है, 180 डिगरी आईए, अब तीसरे प्रश्ट को हल करें इस प्रश्ट में दिया गया है कि AB जिवा या AB एक जिवा है और CD जिवा या CD जिवा एक दूसरे के बराबर दे रखिए या AB जिवा, CD जिवा एक दूसरे के बराबर दे रखिए और हमें साबित करना है कि या DQ की लंबाई और या BQ की लंबाई एक दूसरे के बराबर है तो इसे कैसे साबित करें? आईए, इसको साबित करते हैं क्योंकि यह AB जिवा और यह CD जिवा एक दूसरे के बराबर है तो केंद्रविंदु O द्वारा इन दोनों जिवाओं की दूरी बराबर होगी अधार यहां से आप एक लंब रेखा कीज़े और इस उसे इस पर भी एक लंब रेखा कीज़े आनलेते हैं यह M और यह M तो O M, O N के बराबर होगी अभी हमने एक प्रमिया गिया और इसको भी हम जोड लेते हैं यहाँ पर दो त्रिकोणे बन रही है Q O M और Q O N अगर हमें पता चल जाए कि यह M Q रेखा Q N रेखा के बराबर है तो हम साबित कर सकते हैं कि D Q रेखा B Q रेखा के बराबर है तो आईए सबसे पहले M Q को Q N के बराबर साबित रहे हैं तो इस अनकूल करने की कोशिश करें तो इस त्रिकोण में देखें कि यह Q O यह Q O लंबाई दोनों त्रिकोणे में समानने हैं तोस्थ हम त्रिकोण Q O M एफं त्रिकोण Q O N में देख ले हैं यह Q O दोनों त्रिकोणों में समानने हैं और यह Q O Q O Q O एक दूसरे के बराबर है क्योंकि यह 90 डिगरी के बराबर है और यह Q O Q O के बराबर है और यह O M O N के बराबर है क्योंकि अभी हमने इससे सावित किया एक के जरीए तो हम कह सकते हैं कि त्रिकोण Q O M अनुकूल है त्रिकोण Q O N के क्योंकि हमने इस Q O M त्रिकोण एवं इस Q O N त्रिकोण को हमने अनुकूल सावित कर दिया तो हम कह सकते हैं कि यह Q M रेखा एवं Q N रेखा भी एक दूसरे के बराबर है अब देखें ध्यान से A B C D के बराबर इस प्रश्ट में दिया हुआ है अब इन A B और C D को आधा गर रहें यहां पर ध्यान से देखें कि यह O द्वारा इस A B जीवा पर एक लंब रेखा कीजी जा रही है और किसी भी केंदर बिंदू द्वारा किसी जीवा पर लंब रेखा कीजी जाती है तो वह लंब रेखा जीवा को दो बराबर भागों में विभाजित कर लेती है अर्थाथ यह M B और M में एक दूसरे के पराबर है अर्थाथ यह M B रेखा यह A B जीवा की आधी है अर्थाथ A B बाइटू हम लिख सकते हैं M B इसी प्रकार C D बाइटू हम लिख सकते हैं N D अब इस M B में से हम M Q को घटा कर गते हैं और N D में से भी M Q को घटा कर गते हैं हमने M B में से M Q को घटा किया और N D में से भी M Q को घटा किया तब भी यह बराबर होंगे अब हम जानते हैं कि यह M Q Q N के बराबर है तो M B माइनस Q M बराबर होगा N D माइनस M Q के और यह M Q को हम Q N भी लिख सकते हैं तो मैंने Q N लिख सकते हैं अब यहाँ धेहां से देखें कि इस M B रेखा में से अगर हम M Q को घटा कर दें इस M B में से M Q को घटा कर दें तो हमें B Q मिलें तो इसे हम B Q लिख सकते हैं और इस ंड रेखा में से अगर हम इस ंड क्यू को घटा कर दो तो आज हमने बृत के बारे में पढ़ा एवं उसके कुछ प्रमियों के पारे में भी जाना एवा हमने कुछ प्रश्णों को हल किया जिसे अव्रेप के प्रमियों को अच्छे प्रगार जान सेगे चाले बाद